दोस्तों बिहार सरकार की एक नई योजना को लेकर जो है बड़ी अब्रिट निकल कर आ रही है यह योजना जो है मुख्यमंत्री लगु उध्मी योजना है मुख्यमंत्री लगु उध्मी एक होता है मुख्यमंत्री उध्मी योजना जिसमें आपको 10 लाख रुपे मिलते है और यह जो योजना है यह लगू उधमी योजना है लगू उधमी योजना में आपको सरकार जो है दो लाख रुपे यहाँ पे आपको देने वाली है और सभी वर्ग के परिवारों को देने वाली है ऐसा नहीं कि सिर्फ SCST, OBC कोई मिलेगा नहीं जनरल हैं, EWS हैं, BC हैं, EBC हैं, SCST हैं सबको यहाँ पे मिलने वाला है तो सरकार ने कैबिनेट बैठक में इसका डिसीजन ले लिया है और इसकी मंजूरी मिल चुकी है कि अब बिहार में मीनी लगू उध्योग यहाँ पे स्टार्ट किये जाएंगी तो आए समझते हैं कि लग बिहार में एक उध्यमी योजना चलता है उध्यमी योजना के तहट सरकार आपको 10 लाख रुपे देती है जिसमें से आप बड़े उध्योग खोल सकते हैं जो 10 लाख तक के होते हैं जिसमें से 5 लाख रुपे आपके माफ हो जाते हैं और बाकी के 5 लाख रुपे आपको र चिवाले बिभाग के द्वारा देख सकते हैं यहाँ पे जो एक नोटीस सूचिना जारी के एदा सा कैबिनेट डिसीजन सोरो जनवरी दोज़ार चोवीस के डिट में यह डिसीजन लिया गया जिसमें बोला गए उद्मी योजना की सुविकर्ती उध्योग बिभाग राज के बिभीन वर्गों के गरीब परिवारों के आर्थिक विकास के लिए बिहार लगू उद्मी योजना की सुविकर्ती यानि बिहार लगू उद्मी योजना के तहद जो है सरकार ने जो है सभी गरीब परिवारों को जिनके परिवारी के स्थिती सही नहीं है उनको यहाँ पर दो दो लाख रुपे सरकार पर परवाइड करनी वाली है तो इसके लिए फ्रेंट्स ओनलाइन आविदन लिए जाएंगी और आप online आविदन करेंगे जिसमें आपके सभी documents लएगे जिसमें आपका सबसे important point समझेए आपका आधार card लएगा इसके बास आपका pen card लग सकता है ये जो है लग सकता है इसके अलावा bank account आपका लएगा जी हां दोस्तो तो अगर आपके पास ये सब नहीं है तो आप बनव बनवाली जी अगर है तो अच्छी बात है नहीं है तो जितना जल्दी हो से कि उतना जल्दी आप बनवाली जी ये सब documents आपके जो है इस बिहार लगू उदमी ओजना के तहत जो है आपके लगने वाले क्योंकि इसकी स्विकृति मिल गई है और बहुत जल्द friends आपको जो ह आने वाले समय में आपका जो है क्या है तो चुनाव है तो सरकार जो है आपको नहीं चाहेगी कि किसी भी कारे में देरी हो जितना जल्दी हो से कि सभी कारे को समपन किया जाए अब थोड़ना सा और update समझते हैं ये तो मैं आपको दिखाया मंट्री मंचल सची वाले भीभा आपको 2 लाख रुपए आपको यहां पर स्रकार देने वाली है, इतना करोर रासी को मिले प्रसासनिक स्विक्रती सभी वर्गों के गरीब परिवारों को मिलेगा योजना कलाव। यानि जो है इसमें हर केटेगरी के लोगों को यहाँ पर सरकार पैसे देने वाली है। भले हो जनरल हो, BC हो, EBC हो, SC हो, ST हो। हर परिवार के सदस्यों को रोजगार के लिए मिलेगी रासी या इसके तहद 62 उध्योगों के लिए सहायता दी जाएगी योजना के किरिवान में वो मनिटरिंग के लिए उध्योग भी भाग के अपर मुख्य सचीव की अधिक्षता में 6 सदस्य कमेटी बनाई गई है। यही नहीं जीला अस्तर पर मनिटरिंग के लिए संबंधित DM की इसके बीच आप होंगे तो आप यहाँ पे इलिजिबल रहेंगे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं लाभूकों की परिवारिक आए 6,000 रुपे मासिक से अधिक नहीं होनी चाहिए योजना के लिए परतेक वर्स ऑनलेन आवेदन मांगे जाएंगे अधिक आवेदन प्राप रेंडम तरीके से और यहाँ पे जिनकी फैमिली इनिकम 6,000 रुपे से कम है मन्तली यहां लिखा हुआ है 6,000 रुपे मासिक से अधिक नहीं होने चाहिए 6,000 रुपे से आपकी फैमिली इनिकम कम है याणि बार्चक के आप खूद कल्कुलेट करेंगे 72,000 रुपे यहाँ प आपके फैमिली इनिकम का है इससे कम तो ही आपको आपके सरकार पैसे देने वाली है तो इसमें आपको हो सकता है कि इनिकम सर्टिफिकेट भी सरकार यहाँ पे मांग दे तो आपको यहाँ पे 72,000 से कम का इनिकम सर्टिफिकेट यहाँ पे बनवाना पड़ सकता है तो यह आ आपका यहाँ पर इंकम सर्टिफिकेट जो है लग सकता है अब जब आवेदन स्टार्ट होगा तब पता चलेगा कि क्या क्या डोकुमेंट्स उसमें मांगे जा रहे हैं फिलहाल को जो मैंने आपको डोकुमेंट्स बताया है वो सब डोकुमेंट्स आप रेडी करके रख कुल परिवार इतना है जिसमें से गरीब परिवार है समान्य में जो जन्रल कारीब परिवार है तो जो जातिय जनगरणा हुआ था न उसकें सरकार ने गरीब परिवारों का एक सूची बनाया हुआ है और उसी परिवारों को जो है ये सरकार यहाँ पे 2-2 लाख रुपे आपको जो उध्योग लगाने के लिए देगे जो 62 तरह के उध्योग यहाँ पे होंगे उसमें से कोई ने कोई एक आपको उध्योग यहाँ पे लगाना होगा थोड़ी से और चीजों को पढ़ते हैं ताक प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है बैठक में 18 प्रस्ताव को सुकृत परदान की गई है जिसमें इस योजना के तहट और भी 18 तरह के जो है और भी कबिनेट डिसीजन लिए गए हैं बैठक के बाद के बीभाग के अपर मुख्य सचीव डाक्टर S. सिधार्त ने बताया कि जाती अधारित गणना के अनुसार राज्य में करीब परिवारों की संक्या इतना 94,33312 है इन परिवारों के एक-एक सदस्य को रोजगार के लिए 2-2 लाक रुपे अनुदान के रूप में दिये जाएंगे इस उदेसे से राज्य मंत्री परसट की ओर से बिहार लगू अगले बार ऐसे करके जैसे कि मुखे मत्री उद्मी योजना जब चालू हुआ था दस-दस लाक रुपे सरकार आपको दे रही थी तो अभी भी वह योजना चल रहा है तो लगतार ऐसे हर साल चलेगा यानि हर साल जो इसका आवेदन होगा लगू उद्मी योजना के लिए वो था उद्मी योजना जिसमें 10-10 लाक मिलते थे उसमें आपको 5 लाक माफ होता था और 5 लाक आपको रिटर्न करने होते थे लेकिन यहीं योजना है इसमें साइध आपको रिटर्न नहीं करने पड़ेंगे यहाँ पर देखे समझ माएगा यहारासी लाभूगों को 3 किस् में सरकार आपको रासी देगी जो 3 वर्स में आपको पैसा परदान करेगी यानि 2 लाग का 25 परसेंट पहली बार फिर अगले साल 50 परसेंट फिर तीसरे साल 25 परसेंट रासी देगी हमको लग रहा ही है यह योजना वही है न सही से काम नहीं कर भाए क्योंकि आप सोचिए 2 लाग का 25 परसेंट आप निकालेंगे तो बहुत कम पैसा होता है अब उत्रा रुपे आप देंगे तो उससे क्या उध्योग चालू करेगा वो लगू अब महागाई के जबाना है तो सरकार को यहाँ पर सीधे जो है 2 किस्तों में पैसे देना चाहिए एक पहला एक लाख र वर्सों के लिए लागू की गई है वर्स 23-25 इतना करोड 24-25 में संकेती रूस से 1000 करोड और इस तरह से 1200 करोड की रासी पर प्रसासनिक स्विक्रति यहाँ पर सरकार ने दे दिया हुए तो फिरिंट्स यह बड़ी अपडेट है सरकार जो है इस तरह के योजना ला रही है हम नहीं लगता है कि यहाँ जो है उतने अच्छे से वर्क कर पाएगा यह मेरा भीचार है क्योंकि सरकार तीन बार में पैसे देगी अब सोचिए ना 2,25 परसेंट क्या हो पाएगा तो हमें लगता है कि इसको जो है या तो एक बार में ही पैसा दे दे या हो सकता कि दो बार मे जाएगा उसके बाद देना चाहिए बट ऐसा नहीं है अब देखिए जब इसको जो है आउनलाइन आवेदन स्टार्ट होगा तो हो सकता है कहीं बदलाव भी हो लेकिन यह हो जना जो है बिहार सरकार ने लेकर आ गया है हमने आप लोगों को बहुत पहले भी अपडेट दिया हो जैसी कुछ अपडेट आता है आवेदन कैसे करना है क्या प्रोसेस रहेगा वह मैं आपको अलग से वीडियों बता दूगा लेकिन जो मैं आपको डोकुमेंट्स बताया वह सब डोकुमेंट्स आप ज़रूर बनवा के रख लीजिए आने वाले भविश्य में वह आपके डोकुमेंट्स लग सकते हैं मिलते हैं किसी नेक्स वीडियों में फ्रेंट्स वीडियो अच्छा लगए तो लाइक करिए अपने दोस्तों में शेर करिए थैंक यू फॉर वाचिंग जाहिन